INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। तो आज हम बात करने वाले हैं BSF TRADESMEN के बारे में, जो आपको निर्देश है, क्या-क्या निर्देश जारी किया है, इसी रिगार्डिंग हम बात करेंगे। और अगर आपका admit card download नहीं होता है तो मैं इसमें वीडियो में बता दूंगा कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे आपने सारे स्टूडेंट डाउनलोड कर लिए होंगे। और कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। और साथ ही मैं बता दूं, अगर इसकी और भी कोई छोटी बड़ी आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं आपको वो प्रोवाइड करूंगा वीडियो। आपको किस प्रकार का वीडियो चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कहीं भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। तो फ्रेंड जैसे कि आपको पता होगा कि कैसे आपका admit card download करना है, तो फिर नॉर्मली आपको ऑफिशियल साइट पर आ जाना है। और अगर आपने नहीं डाउनलोड किया है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से आप ये डाउनलोड कर सकते हैं। और आकर आपका यहाँ आपका ईमेल एड्रेस और यहाँ जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया था वो आपका पासवर्ड यहाँ क्रिएट करके लॉगिन कर देना है। आइए मैं लॉगिन करके दिखला देता हूँ। और यहाँ इसको क्लिक कर कर ग्रीन टिक हो गया। फिर आपको यहाँ लॉगिन क्लिक कर देना है। लॉगिन क्लिक करने के जस्ट बाद नेक्स्ट ओपन पेज हो जाएगा। इसको सिंपली आपको कैंसिल कर देना है। कैंसिल करने के बाद आपका यहाँ खुलकर आ जाएगा प्रोफाइल, जो आपने किस पोस्ट के लिए किस किस ने आपको प्रोवाइड किया है, डाले हैं पोस्ट, ठीक है। और यहाँ सिंपली आकर अपना admit card यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे क्यों चलते हैं और इसको बात करते हैं कि कैसे इसमें क्या-क्या निर्देश दिए गए हैं। तो फ्रेंड जैसे कि पहला निर्देश है आपको कि परीक्षा, जूम कर दें, ठीक है। परीक्षा में प्रवेश पत्र पाने के लिए, प्रवेश पाने के लिए आपका प्रवेश पत्र और वैध वोट आपका पहचान पत्र, यानी आपको सीधी से मैं बता दूं आपका admit card, ठीक है, और प्लस आपका एक कोई भी आईडी proof, Aadhaar card, driving licence, voter ID card और पैन कार्ड अगर आपका ये है। और साथ ही आप ज़रूर इसमें दो फोटो ले लें, जिससे आपको प्रवेश पर करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। ये आपका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, पहला नंबर। अब बात करते हैं दूसरे नंबर की ओर। उम्मीदवार को दूसरे नंबर की ओर बात करते हैं। उम्मीदवार को भर्ती स्थान पर निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार समय पर उपलब्ध होना चाहिए। जैसे आपका रिपोर्टिंग टाइम छः बजे है, ठीक है, तो आप छः बजे से पहले वहाँ रिपोर्ट कर दें। यही आपका निर्देश है कि पहला दो नंबर का कि आपका जो भी डिटेल्स है ये आप जान लें। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट और अगला है हमारा तीसरा, उम्मीदवार को अपने खर्च और जोखिम पर चयनित परीक्षा में शामिल होने और परीक्षा के लिए जाने और आने की कोई भी टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा। जैसे कि आपको पता होगा कि जैसे कोस्ट गार्ड पहले क्या करता था, जाने और आने के खर्च आपको देता था S C S T candidate को, तो इसमें ऐसा कोई नहीं है कि आप अपने खुद के पैसे से टिकट कटाकर या जिस प्रकार से जाएं, ये आपका अपना खर्च से जाना है, आपको वहाँ कोई भी पैसा नहीं मिलने वाला है रिफंड में। अब बात करते हैं चौथे नंबर की ओर। चौथा नंबर है हमारा यात्रा के दौरान और परीक्षण के लिए परीक्षा केंद्र पर रुकने की अवधि के दौरान होने वाले किसी भी चोट या स्वास्थ्य से संबंधित खतरे आदि के लिए विभाग जिम्मेदार। जैसे कि आपको वहाँ जाने और आने या वहाँ रुकने में या भर्ती प्रक्रिया में किसी प्रकार की चोट या जोखिम हो या स्वास्थ्य बिगड़ जाती है तो इसमें भर्ती परीक्षा के कोई आपका जिम्मेदार नहीं होगा, ये आपका खुद का जिम्मेदारी होगा। ये आप जान लें, अगर तबीयत खराब है तो या कुछ भी होता है तो उसकी भर्ती परीक्षा आपको इसमें कोई आपको सहमति नहीं देगी, ये आपको खुद से डिपेंड रखना है। चलिए अब बात करते हैं पाँचवें नंबर डॉक्यूमेंट, यही सबसे मेन है, आपको यही एक डॉक्यूमेंट बोल रहे हैं, ठीक है, जिसमें आपको आयु मतलब एज में छूट चाहिए, हाइट में छूट चाहिए, ठीक है। इसके लिए जो आपने जैसे एस सी एस टी हो या ओ बी सी हो, ठीक है, उम्मीदवारों के लिए आपको क्या करना, प्रमाण पत्र लेकर जाना होगा, ठीक है। जैसे आपको एज में छूट चाहिए या हाइट में छूट चाहिए या जिस प्रकार के हो कि आपको इसकी जो भी हो इसकी सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। और कुछ सर्टिफिकेट आपको यहाँ नहीं बोला, लेकिन यहाँ एक कंपलसरी आपको बोला है कि आपको ओबीसी एससी एसटी उम्मीदवारों के लिए, ओबीसी उम्मीदवारों के लिए गैर क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र होना होना है, ठीक है, जो आपका भारत सरकार द्वारा बना होता है, ये आपको लेकर जाना है मूल फोटोकॉपी। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपको फोटोकॉपी एक लेकर जाएं और साथ ही आप दो पा-, पासपोर्ट साइज फ़ोटो जरूर रख लें। इसमें पास फोटो की कोई लिखा नहीं है, लेकिन आप दो रख लें, इससे बेनिफिट हो सकता है। और छः नंबर की बात करते हैं, उम्मीदवार को लगभग रहने के लिए विरुद्ध तैयारी कर होकर जाना चाहिए। चयनित प्रक्रिया के दौरान ठहरने के लिए व्यवस्थित एक से दो दिन, मतलब अगर मैं बता दूं आपको सिक्स नंबर कि अगर आप भर्ती प्रक्रिया में जाते हैं, किसी कारणवश लेट हो जाता है अंदर या मौसम ख़राब हो जाने की वजह से आपको एक या दो दिन ठहरना पड़ सकता है। उस प्रक्रिया में आप अपना जो भी खर्चा पानी या खाने की व्यवस्था या ठहरने की व्यवस्था हो वो आपको खुद से करना होगा। तो ये आपको बता दूं मैं कि आप ऐसा सिंपली होता नहीं है, लेकिन किसी कारणवश हो गया तो आपको ये करना पड़ेगा एक से दो दोनों के लिए, इसलिए आपको दे दिया है।
सातवें की बात करते हैं। सातवां बोल रहा है पीएचडी और पीएचडी टेस्ट जैसे किसी भी घटना में असफल होने पर चयनित पर उम्मीदवारों को समाप्त किया। मतलब देखिए, अगर आप हाइट, चेस्ट, वेट, ठीक है, अगर इसमें आप छटते हैं या दौड़ में छटते हैं तो यहाँ से आप असफल घोषित हो जाते हैं तो फिर आगे की प्रक्रिया में आपको शामिल नहीं किया जाएगा। सिक्स सेवन नंबर का कहने का मतलब यही है। सात नंबर में है, अगर आप आठवें नंबर की बात करते हैं, उपयुक्त उम्मीदवार, देखिए किसी प्रकार के आप अपने, अगर आपने ग्राउंड के अंदर चले गए, एंट्री कर लेते हैं, अगर आप वहाँ किसी प्रकार के उम्मीदवार को त्रुटि पाई जाती है या रद्द अथी क्या बोलते हैं, आप किसी प्रकार के अभद्र करते हैं तो वहाँ से आपको अघोषित कर दिया जाता है, ठीक है, तो वहाँ से भी आप वहाँ से छट सकते हैं। इसमें भी आपको वहाँ से कोई आपको नेक्स्ट एग्जामों के लिए आपको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। नौ नंबर की बात कर लें, किसी भी रूप में किसी भी रूप में प्रचार या करने या बहाली प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों को भर्ती प्रक्रिया में उपस्थित होने की अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। ठीक है, जो आपको तो फ्रेंड ये था आपका नौ निर्देश जो आपको दिए गया था। और साथ ही बता दूँ आपका मेन यही चीज़ है कि आप admit card ज़रूर लेकर जाएं और दो फोटो और साथ ही एक आपका एससी हो या एसटी हो, ठीक है, एससी, एसटी या ओबीसी, ठीक है, ये आप अपना सर्टिफिकेट लेकर ज़रूर जाएं, जो आपको सबसे कंपलसरी यही है, ठीक है। तो जब तक लिए जय हिंद दोस्तों। इससे और भी कोई अगर आपको जुड़ी जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।